आप बताइए कि ये जो Dengue और मलेरिया सबसे कॉमन है, स्पेशली हमारे दिल्ली के बेल्ट में, तो इनमें Common Symptoms क्या पाए जाते हैं और किस तरीके से जो है एक पेशेंट पहचान सकता है कि ये सिम्टम्स मलेरिया के हो सकते हैं और कब उन्हें हॉस्पिटल में आना चाहिए?
जी। So very commonly we see कि जैसे बारिशें ख़त्म होंगी, बहुत सारे कूलर्स में पानी खड़ा रहता है, uh, कई टायर्स होते हैं, वाटर लॉगिंग होती है, मच्छर बढ़ जाता है और मच्छर के काटने से ये दोनों बीमारियाँ फैलती हैं। तो इनिशियली हमें नहीं पता होता कि ये क्या बुखार है। पेशेंट को सबसे पहले बुखार होगा जो कि तेज भी हो सकता है, it can go up to hundred two hundred three, ठंड लग सकती है एंड हेडेक हो सकता है, बॉडी एक हो सकता है, बिल्कुल वीकनेस हो सकती है, डिहाइड्रेशन हो सकती है अगर पानी ना लें। ये सब Common Symptoms हैं। पर जैसे डेंगू में हम कॉमनली देखते हैं रेट्रो ऑर्बिटल पेन, कि आँख में बहुत दर्द होता है, हेडेक बहुत ही सिवियर होता है, बॉडी एक बहुत ज्यादा होता है, किसी किसी को लूज मोशंस भी हो सकते हैं, पेट दर्द हो सकता है। Whereas in malaria we see कि बुखार उतना ही तेज होता है पर ठंड बहुत ज्यादा लगती है, चिल्स लगते हैं। एंड मलेरिया में ये है कि द-, द-, मतलब एवरी ऑल्टरनेट डे या थर्ड डे बुखार आएगा और मैक्सिमम कभी-कभी हम देखते हैं कि डेली भी आ जाता है। बट डेंगू में तो कंटिन्यूअस आता जाता, एवरी पाँच छह घंटे तेज बुखार for the first three four five days भी हो सकता है। बाकी Common Symptoms होते हैं इवन विद टाइफॉइड कि हेडेक है, बट टाइफॉइड में देखा जाता है कि constipation is generally more common and पेट दर्द, प्रोस्ट्रेशन, बाकी जो सिवियर वाले सिम्टम्स होते हैं कि एकदम से गफलत वाली आद-, हालत हो जाती है दो तीन दिन में, ये जनरली डिहाइड्रेशन की वजह से होती है इन बीमारियों में। बाकी बीमारियाँ अलग हैं कि एनकेफेलाइटिस या मेनिंजाइटिस में आपको ड्राउजीनेस या ऑल्टर्ड सेंसोरियम मिले, बट डेंगू मलेरिया में ये, डेंगू में specially dehydration is a very common precipitating और एग्रावेटिंग फैक्टर। तो पा-, डेंगू का कोई ऐसी दवा तो है नहीं dengue fever के लिए, तो जो इस चीज में हमें करना है कि हमें हाइड्रेशन जरूर मेंटेन करना है, पानी बहुत पीना है और पिलाना है जिसको भी लगता है कि हाई फीवर है, क्योंकि हाई फीवर में वैसे भी बॉडी का मेटाबॉलिज्म बढ़ जाता है, so you need more fluids and water intake definitely बढ़ाना चाहिए। और एक चीज जो मैं बहुत एम्फसाइज करूंगी कि डेंगू में जैसे हम शुरू में जनरली अब सब लोग टेस्ट तो करवा ही लेते हैं सीबीसी, डेंगू, मलेरिया का, तो सीबीसी में आपको, अ, जो चीज ध्यान में रखनी है, प्लेटलेट काउंट की बारी बाद में आती है, चार पांच दिन के बाद वो गिरना शुरू होता है, बट शुरू में जनरली इसमें टीएलसी लो होता है और हमें ये देखना है कि हीमोग्लोबिन बढ़ना नहीं चाहिए, हीमो कॉन्सेंट्रेशन नहीं होना चाहिए डेंगू में, which is a more riskier factor than the falling of platelets. तो हाइड्रेशन is very important.
तो जब आपको लगे कि ये ये जो भी बच्चा या एडल्ट जो भी डिहाइड्रेट हो रहा है या इसका हीमोग्लोबिन बढ़ रहा है या इसकी जो सेंसोरियम ठीक नहीं है, तब definitely you should rush to the hospital. But if it's a normal dengue fever कि बुखार आया, हेडेक आया, आपने पानी वानी खूब पिलाया, एक रेड कलर की रैश या एरिदीमा जिसको हम कहते हैं वो आ गया है, एंड आपको पता है कि मतलब सीबीसी ऑलमोस्ट डेली डेंगू में होना चाहिए along with liver and kidney functions, जो कि हर तेज बुखार में भी हमें करने चाहिए। So we have to watch not only the platelet count, we have to watch the hemoglobin, the hematocrit and the TLC. So if the अगर हीमोग्लोबिन और हीमेटोक्रिट बढ़ रहा है, आपको जरूर पानी बढ़ाना है और नहीं ले सकते उल्टी की वजह से तो एडमिट होके आईवी फ्लूइड लगवाना है। और अगर आपका ठीक चल रहा है सब, प्लेटलेट, आपका बुखार भी अब उतर गया, बट अब प्लेटलेट जब बुखार उतर जाएगा तो प्लेटलेट गिरेगा। तो कईयों में तो हो सकता है एक लाख अस्सी हजार तक प्लेटलेट होके वहां पे रुक के और फिर बढ़ जाए, बट अगर पचास साठ हजार तक प्लेटलेट आ गया है तब भी आपको एडमिट हो जाना चाहिए in a case of dengue fever.